आज का हमारा टॉपिक है heart. Heart है, इसकी हम स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे। स्ट्रक्चर के साथ साथ आपको इसके फंक्शंस भी समझ आ जाएंगे। Heart एक ऑर्गन होता है जो मसल्स, मस्कुलर ऑर्गन होता है, जो मसल्स से मिलकर बना होता है। Heart होलो होता है, यानी अंदर से खाली होता है। Heart heart pump, blood pump का कार्य करता है, ब्लड को पंप करने का काम करता है। और Heart 10 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है। इसकी वेज अबाउट 225 ग्राम। फीमेल के अंदर इसका वेज 225 ग्राम होता है और मेल के अंदर 310 ग्राम होता है। Heart की लोकेशन होती है ये हमारे लंग्स की, ये जो हमारे दोनों लंग्स हैं उसके बीच में स्पेस होता है, वहाँ पर लेफ़्ट साइड में प्रेजेंट होती हैं। Heart का हमेशा बेस बेस पार्ट है वो ऊपर की ओर प्रेजेंट होता है और जो ऊपर का पार्ट होता है वो टॉप पार्ट होता है वो नीचे की ओर प्रेजेंट होता है। अब हम बात कर लेते हैं हार्ट्स की स्ट्रक्चर की। Heart की स्ट्रक्चर हार्ट्स की स्ट्रक्चर एक मुट्ठीनुमा स्ट्रक्चर होती है, एक मुट्ठी के आकार की होती है और इसमें यह चार भागों में, चार पार्ट्स में डिवाइड रहता है। Left atrium, right atrium, left ventricle, right ventricle, चार पार्ट्स में डिवाइड रहता है। इसमें हम पहले बात कर लेते हैं लेफ़्ट आर्टियम की। लेफ़्ट आर्टियम की बात कर लेते हैं जिसमें इसके नीचे की ओर मिट्रल वॉल्व प्रेजेंट होती है, जिसे बिस्कॉइड वॉल्व भी कहते हैं। बिस्कॉइड वॉल्व का मतलब होता है जो दो सिरों के ऊपर प्रेजेंट होती है, उस वॉल्व को बिस्कॉइड वॉल्व कहते हैं। इसके नीचे ही एक आर्टिक वॉल्व होती है। इसके हृदय के हमारे Heart के बीच में एक आर्टिक वॉल्व होती है। ये जो आर्टिक वॉल्व है इसे सेमी सेमिलर वॉल्व भी कहते हैं। सेमिलर वॉल्व का मतलब होता है हाफ मून। हाफ मून यानी अर्धचंद्र के आकार का, अर्धचंद्र यानी अर्धावरण, अर्धावरण ये बीच से एक हाफ मून की तरह इसकी स्ट्रक्चर होती है। इसके नीचे है लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट वेंट्रिकल यानी बायां बायां नीले, बायां नीले। इसके नीचे मायोकार्डियम प्रेजेंट होता है। मायोकार्डियम थिक होता है, मोटा होता है। इस ये मोटा इसलिए होता है क्योंकि इसका कार्य होता है ब्लड को Heart से पूरी बॉडी की ओर फ्लो करना। और इधर की साइड राइट वेंट्रिकल के पास में भी यहाँ मायोकार्डियम प्रेजेंट होता है जो कि थिन होता है, पतला होता है, क्योंकि उसका कार्य ब्लड को सिर्फ लंग्स तक फ्लो करना होता है, जबकि लेफ्ट वेंट्रिकल के नीचे प्रेजेंट मायोकार्डियम का कार्य होता है वो पूरी बॉडी के अंदर ब्लड को फ्लो करना होता है, इसलिए ये यहाँ से मोटा होता है, ये यहाँ से पतला होता है। इसके नीचे ही मायोकार्डियम के नीचे देखिए ये Heart की जो एपि एपिकार्डियम आउटर लेयर होती है, ये पूरी पूरे Heart की जो चारों ओर लेयर होती है इसे आउटर मेम्ब्रेन कहते हैं। एपिकार्डियम जो कि आउटर मेम्ब्रेन होती है और इसके अंदर की साइड जो लेयर प्रेजेंट होती है, ये लेयर होती है, इसे एंडोकार्डियम कहते हैं। एंडो यानी इनर और कार्डियम मतलब heart, heart के अंदर की सेल प्रेजेंट होती है। अब हम बात कर लेते हैं राइट आर्टियम की। राइट आर्टियम के अंदर एक वैन प्रेजेंट होती है जो यहाँ से भी ओपन होती है, जिसे कॉर्नरिक वैन कहती हैं। इसके ऊपर और एक वैन होती है जिसे सुपीरियर वैन कहते हैं। सुपीरियर वैन जो सुपीरियर यानी ऊपर की ओर, ऊपर की ओर जो वैन प्रेजेंट होती है, ये देखिए ऊपर की ओर प्रेजेंट है, इसलिए इसे सुपीरियर वैन कहते हैं। इसका काम होता है हमारे हेड, हेड से शोल्डर से ब्लड को heart की तरफ फ्लो होना। ये देखिए जो heart के बाहर से ये ब्लड अंदर heart के अंदर एंटर कर रहा है, इसलिए इसके एरो का निशान लगा रखा है, देखिए इससे पता चल रहा है। अब बात कर लेते हैं हम इससे, इससे नीचे राइट आर्टियम के नीचे प्रेजेंट वॉल्व की। ये जो पाल्मरी वॉल्व कहलाती हैं, जो बीच की ओर जो प्रेजेंट होती हैं, ये पाल्मरी वॉल्व कहलाती हैं। इसके नीचे राइट वेंट्रिकल हो, प्रेजेंट होता है। राइट वेंट्रिकल के पास में एक वॉल्व होती है, वैन होती है, सॉरी वैन, जिसे इंफीरियर वैन कोवा कहते हैं। इसका काम होता है हमारे हाथ पैर से ब्लड को heart की तरफ, heart की तरफ सप्लाई करना। अब ये बीच का जो पार्ट होता है हमारा heart के बीच में ये जो स्पेस होती है, ये जो, ये जो खाली स्थान है, ये जगह है, इसे स्पेक्ट्रम कहते हैं, जो कि left atrium, left ventricle, right atrium और राइट वेंट्रिकल चारों को मिलाकर जो पार्ट बनाती है उसे स्पेक्ट्रम कहती हैं, उसे स्पेक्ट्रम कहती हैं। लेफ्ट आर्टियम के ऊपर भी प्रेजेंट एक वैन होती है जिसे पाल्मरी वैन कहती हैं, पाल्मरी वैन कहती हैं। इसका कार्य होता है लंग्स से, हमारे फेफड़ों से ब्लड को heart से बाहर, heart के बाहर की ओर सप्लाई करना। और इसके ऊपर ही एक आर्ट, आर्टा, आर्टनरी वैन होती है जिसका कार्य होता है ब्लड को heart से बॉडी की ओर सप्लाई करना या फिर फ्लो करना। ब्लड का heart से बाहर की ओर बॉडी की ओर सप्लाई होता है या फिर फ्लो होता है। अब एक सबसे, अब heart की सबसे मेन स्ट्रक्चर, सबसे मेन पार्ट की बात करते हैं, जो इसके बाहर की ओर ये एक सबसे मोटी लेयर होती है, ये सबसे मोटी लेयर होती है जो डबल लेयर से मिलकर बनी होती है, इसे कहते हैं पेरिकार्डियम। पेरिकार्डियम यानी ये दो लेयर से मिलकर बनी होती है। सबसे आउटसाइड की ओर सबसे बाहर हृदयावरण कहते हैं जिसे, इसे आउटर लेयर कहते हैं, जिसका इंग्लिश में नाम होता है पेरिकार्डियम। यह heart का प्रोटेक्शन करती है और ये फ्लूइड, इसके अंदर फ्लूइड प्रेजेंट रहता है।
ये हम बात कर चुके हैं heart के ऑल पार्ट्स की, ऑल पार्ट्स की और पूरी स्ट्रक्चर की बात कर चुके हैं, साथ में इनके फंक्शंस की बात कर कर चुके हैं। मैंने पार्ट्स के नाम के साथ साथ इनके फंक्शन भी लिख रखे हैं, तो आप ऐसे शॉर्टकट में फंक्शंस के नाम भी लिख सकते हैं ताकि आपको याद रहें। ये देखिए फंक्शंस के नाम साइड में शॉर्टकट में हम लिख सकते हैं, पेंसिल से लिख सकते हैं आप। ये देखिए शॉर्टकट में, ताकि ये हमें याद रह सकें। अब heart का स्टार्टिंग से देख लेते हैं क्या काम होता है। ये एरो के निशान से देखिए, ये एरो लगा रखे हैं, इनसे आपको पता चल रहा होगा ये पहले ब्लड हमारा ब्लड होता है वो लंग्स से लंग्स से ब्लड heart की तरफ आता है। ये देखिए लंग्स से ब्लड heart की तरफ आ रहा है, लेफ्ट आर्टरी में आएगा, फिर लेफ्ट आर्टरी से लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है, लेफ्ट वेंट्रिकल में आता है, लेफ्ट वेंट्रिकल से ये फिर यहाँ से जाता, यहाँ से होकर जाता है, यहाँ से ये यहाँ से होकर जाता है और पूरी बॉडी की ओर। ये देखिए पाल्मरी वैन से और ये इधर पाल्मरी आर्टरी से ये ब्लड लंग्स की ओर जाता है, लंग्स की ओर जाकर ये पूरी बॉडी में फ्लो होता है और पूरी बॉडी में फ्लो होने फ्लो होने के बाद ये इधर से आता है। देखिए इंफेरियर when भी पूरी बॉडी में फ्लो होता है ब्लड का, और फिर ये इंफेरियर when जो हमारे हाथ और पैर से जो ब्लड होता है वो heart की तरफ फ्लो होता है। ये इधर से ब्लड आता है, इधर से ये वैन, ये वैन इसके पीछे से है, ये वैन से यहाँ से आता है और फिर राइट आर्टरी में आता है, राइट आर्टरी से ये राइट वेंट्रिकल में आता है। इसी प्रकार इस, इस जो ये साइकिल है इसको बार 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 रिपीट किया जाता है। इसी टाइप से हमारे heart की जो, हमारे heart की जो प्रोसेस है वो चलती रहती है। आपको मेरी वीडियो बिल्कुल ज़रा सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक कीजिए। Thank.